हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका Tripathi_educational_institute के यूट्यूब चैनल पर। आज के वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं factorisation topic exercise number 5b। आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को पूरा देखें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर और शेयर करना ना भूलें। क्वेश्चन नंबर 1 ये रहा आपके सामने, a square plus ten A plus twenty four. इसको फैक्टराइज करने के लिए हमें सबसे पहले कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। यहाँ पर आपको 24 दिया है, यहाँ पर कोई नंबर नहीं है तो यहाँ पर हम 1 मान लेते हैं। तो इसको हम 1 इंटू जब 24 करेंगे तो आंसर आ जाएगा 24। अब हमें इन संख्याओं के कुछ ऐसे फैक्टर करना है जिनको यहाँ पर पीछे प्लस दिया है। अगर प्लस दिया है तो ऐड करने पर आंसर 10 आना चाहिए और अगर माइनस दिया है तो माइनस करने पर उनका आंसर इस नंबर्स के बराबर आना चाहिए। तो हम ऐसे फैक्टर्स को सोचेंगे। जैसे आता है सिक्स इंटू फोर, अगर हम 6 और 4 को मल्टी करेंगे तो 24 आ जाता है और 6 और 4 को ऐड कर दे हैं तो इसका आंसर आ जाता है 10। इस टाइप से हमारे दो फैक्टर बन जाएंगे 6 और 4। आइए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। सबसे पहले हम राइट करेंगे ए स्क्वायर प्लस 10 का फैक्टर आ जाएगा 6 प्लस 4 ए प्लस 24। अब हम इस ए का मल्टी इन दोनों के साथ कर देंगे, क्या हो जाएगा a square plus six A plus four A plus twenty four. अब हम इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे तब आ जाएगा a square plus six A plus four A plus twenty four. अब हम आगे के दोनों नंबर्स में कॉमन फैक्टर देखेंगे, कॉमन क्या है। आगे का नंबर है a square plus six A, तो इसमें कॉमन आ जाएगा ए। अगर हमने इसमें ए कॉमन ले लिया तो यहाँ पर बचेगा ए प्लस सिक्स। अब पीछे की दोनों संख्याओं में कॉमन देख लेंगे क्या है, तो यहाँ पर कॉमन आ जाएगा 4, यहाँ पर आ जाएगा ए और 4 से 24 कट जाएगा 6 टाइम। अब इन दोनों जगह पर <clears throat> ए प्लस सिक्स कॉमन है, हम राइट करेंगे ए प्लस सिक्स और जो बचेगा संख्या वो आएगी ए प्लस फोर। टाइप से आपका आंसर आ जाएगा ए प्लस सिक्स और ए प्लस फोर।
Next question, question number two ये रहा आपके सामने। यहाँ पर भी आपको क्या करना है, यहाँ पर वन मान लेंगे। जब वन और फोर्टी का मल्टी करेंगे तो one multiply by forty equal आ जाएगा फोर्टी। अब हमें ऐसे नंबर से फैक्टर निकालना है जिनको माइनस करने पर आंसर थ्री आता है। ऐसा करने पर आएगा eight into five, eight five क्या होता है फोर्टी, और हम जब एट में से फाइव को माइनस करेंगे तो आंसर आएगा यहाँ पर थ्री। तो हमारे फैक्टर आ गए हैं एट और फाइव। आइए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। सबसे पहले ए स्क्वायर माइनस फैक्टर आएगा eight minus five A minus forty. पहले हम ए का मल्टी पूरे ब्रैकेट से करेंगे, तब आएगा A square minus eight A minus five A minus forty. अब हम जब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो इस माइनस की कैलकुलेशन हो जाएगी सबके साथ, आ जाएगा ए स्क्वायर माइनस और प्लस मिलके माइनस का एट ए, और इस माइनस की माइनस फाइव ए से कैलकुलेशन होगा तो माइनस माइनस प्लस का हो जाएगा फाइव ए, और यहाँ पर बचेगा माइनस का फोर्टी। अब हम आगे की दोनों नंबर्स में कॉमन देखेंगे। यहाँ पर दोनों में कॉमन आ रहा है ए, ए कॉमन लेने पर यहाँ पर बचेगा eight minus eight, A minus eight. यहाँ पर कॉमन आ जाएगा फाइव, प्लस का फाइव कॉमन आने पर यहाँ पर बचेगा ए और माइनस फाइव से फोर्टी कट जाएगा एट टाइम। अब दोनों जगह एट माइनस एट है तो हम यहाँ पर ए माइनस एट को कॉमन कर लेंगे, तब यहाँ पर बचेगा ए प्लस फाइव। यही आपके सेकेंड क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ रहे होंगे। Next question, question number three, one minus two A minus three A square. यहाँ पर भी हमें क्या करना है, आगे लिखा है वन और पीछे है थ्री, तो वन और थ्री को मल्टी करेंगे तो आएगा थ्री। अब हमें ऐसे फैक्टर सोचना है जिनको माइनस करने पर आंसर आ जाए टू। फैक्टर आ जाता है थ्री वन जा थ्री, और थ्री जब वन को मल्टी करेंगे तो थ्री आता है, और थ्री में से हम जब वन को माइनस कर देंगे तो आता है टू। इस प्रकार हमारे फैक्टर बन जाएंगे थ्री माइनस वन। तो आइए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। सबसे पहले वन माइनस ब्रैकेट में three minus one A minus three A square. अब हम इस ए का मल्टी ब्रैकेट से करेंगे तब हो जाएगा वन माइनस थ्री ए, ए का मल्टी वन से हो जाएगा तो ओनली ए भी हम राइट कर सकते हैं, माइनस थ्री ए स्क्वायर। अब ब्रैकेट ओपन करेंगे तो इसके आगे जो माइनस लगा है उसकी कैलकुलेशन सभी के साथ हो जाएगी, तब हो जाएगा one minus three A minus minus plus का ए हो जाएगा और यहाँ पर माइनस का थ्री ए स्क्वायर।
अब हम आगे संख्याओं में, दोनों संख्याओं में देखें कुछ कॉमन नहीं है तो हम मान लेंगे हमने वहाँ पर वन कॉमन ले लिया, तो आ जाएगा वन माइनस थ्री ए। अब लास्ट की दोनों संख्याओं में यहाँ पर ए कॉमन आ जाएगा, अब यहाँ पर आ जाएगा वन माइनस थ्री ए, दोनों जगह one minus three a same है, तब हो जाएगा वन माइनस थ्री ए और यहाँ पर बचेगा वन प्लस ए। यही आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर हो जाएगा। Next question, question number four, ये रहा आपके सामने। क्वेश्चन है x square minus three a x minus eighty eight a square. यहाँ पर भी हमें एक्स स्क्वायर के आगे कुछ नहीं है तो मान लेंगे वन है। जब वन का मल्टीप्लाई एट्टी एट से करेंगे तब आ जाता है एट्टी एट। अब हमें ऐसे फैक्टर सोचना है जिसको माइनस करने पर आंसर थ्री आ जाए। ऐसे फैक्टर सोचेंगे तो होता है इलेवन इंटू एट। जब हम इलेवन को एट से मल्टी करेंगे एट्टी एट आता है और इलेवन में से हम एट को माइनस करेंगे तो आता है थ्री। इस टाइप से हमारे फैक्टर आ गए इलेवन और एट। अब आइए देखते हैं solution. X square minus three की जगह आ जाएगा eleven minus eight a x minus eighty eight a square. अब हम ए एक्स का मल्टी इस ब्रैकेट से कर देंगे तब हो जाएगा x square minus eleven a x minus eight a x minus eighty eight a square. अब हम इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे, उसके आगे माइनस लगाए तो उसकी कैलकुलेशन हो जाएगी x square minus eleven a x और माइनस माइनस मिलके प्लस का हो जाएगा eight a x minus eighty eight a square. अब हम आगे की दोनों नंबर्स में कॉमन देखेंगे, यहाँ पर दोनों में कॉमन दिख रहा है एक्स, तो यहाँ बचेगा एक्स माइनस इलेवन ए। अब हम बाद की दोनों संख्याओं में देखेंगे तो यहाँ पर कॉमन दिख रहा है एट ए। जब एट ए कॉमन लेंगे तो यहाँ पर बचेगा एक्स माइनस इलेवन ए। अब इन दोनों जगह पर x minus eleven a common है तो इसको हम ले लेंगे एक्स माइनस इलेवन ए और यहाँ पर बचेगा एक्स प्लस एट ए। इस प्रकार आपके क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर आ जाएगा। Next question, question number five, six a square minus a minus fifteen. इसको सॉल्व करने के लिए आगे सिक्स लिखा है और पीछे फिफ्टीन है, तो हम सिक्स और फिफ्टीन का मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, नाइन्टी। अब हमें ऐसे फैक्टर सोचना है जिनको माइनस करने पर यहाँ पर ए मीन्स वन आंसर आ जाए। इसके लिए solution करने के लिए हम लेंगे ten into nine, ten nine जा होता है नाइन्टी, और जब हम टेन में से नाइन को माइनस करेंगे तो आ जाता है वन। इस प्रकार हमारे फैक्टर आ जाएंगे टेन और नाइन। आइए अब देखते हैं इस क्वेश्चन का solution. सबसे पहले six a square minus ten minus nine a minus fifteen, a का मल्टी करेंगे ब्रैकेट से तो आ जाएगा six a square minus ten a minus nine a और माइनस फिफ्टीन। ब्रैकेट ओपन करेंगे तब हो जाएगा सिक्स ए स्क्वायर माइनस का ten a minus minus plus का नाइन ए हो जाएगा और होगा माइनस का फिफ्टीन। अब यहाँ पर दोनों में आगे की दोनों संख्याओं में कॉमन देखेंगे तो यहाँ पर आता है टू ए कॉमन आ जाएगा, टू से सिक्स कट जाएगा थ्री टाइम, ए स्क्वायर से ए माइनस की जगह माइनस, ए से ए कट जाएगा और टू से टेन कट जाता है फाइव टाइम, तो यहाँ पर आएगा three a minus five. Next यहाँ पर देख लेंगे कॉमन आ जाएगा थ्री, थ्री से नाइन कट जाएगा थ्री टाइम, ए का ए बचेगा माइनस थ्री से फिफ्टीन कट जाएगा फाइव टाइम। दोनों जगह three a minus five same है तो हम ले लेंगे थ्री ए माइनस फाइव को कॉमन ले लेंगे। तब यहाँ पर थ्री ए माइनस फाइव से थ्री ए माइनस फाइव कटेगा तो बचेगा टू ए प्लस यहाँ पर बचेगा थ्री। यही आपके सिक्स क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। Next question, question number six ये रहा आपके सामने, twenty four a cube plus thirty seven a square minus five a. सबसे पहले यहाँ पर हम देखेंगे कॉमन आ रहा है क्या कुछ, यहाँ पर हम ए कॉमन ले लेंगे। तब यहाँ पर क्या बचेगा, twenty four a square plus thirty seven a minus five. अब यहाँ पर आगे पीछे दो नंबर दी हैं, twenty four into five, twenty four को फाइव से मल्टी करेंगे, फोर फाइव फोर जा ट्वेंटी कैरी टू, फाइव टू जा ten, two twelve, one hundred twenty. अब हमें ऐसी संख्याएं सो, सोचनी है, फैक्टर लेना है जिनको माइनस करने पर थर्टी सेवन आंसर आ जाता है। ऐसा करने पर होता है फोर्टी इंटू थ्री, फोर्टी को थ्री से मल्टी करेंगे तो होता है वन ट्वेंटी, और फोर्टी में से जब हम थ्री को माइनस कर देंगे तो आ जाता है थर्टी सेवन। इस प्रकार हमारे फैक्टर हो गए फोर्टी और थ्री। आइए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। ए कॉमन था तो ये बाहर रहेगा, यहाँ पर हम लिख लेंगे twenty four a square plus thirty seven की जगह आ जाएगा forty minus three a minus five. आगे सॉल्व करेंगे twenty four a square, a का मल्टी पूरे ब्रैकेट से हो जाएगा, तब हो जाएगा forty a minus three a minus five. अब हम इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे, स्मॉल ब्रैकेट को, twenty four a square plus forty a minus three a minus five. अब हम इनमें कॉमन देखेंगे, कॉमन क्या आ रहा है, तो आगे की दो संख्याओं में कॉमन आ जाएगा एट ए। एट से ट्वेंटी फोर कटेगा थ्री टाइम और ए स्क्वायर ए से ए टाइम प्लस एट से फोर्टी कट जाएगा फाइव टाइम और ए से ए कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ पर हम ले लेंगे माइनस, कॉमन कुछ नहीं है तो वन ले लेंगे, तब यहाँ पर आ जाएगा थ्री ए माइनस माइनस बल्कि प्लस का फाइव। दोनों जगह थ्री ए प्लस फाइव है तो हम अगर थ्री ए प्लस फाइव को कॉमन ले लेते हैं तब यहाँ पर बचता है एट ए माइनस वन। ये क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर हो जाएगा। Next question, question number seven, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। A bracket three a minus two bracket close minus one. इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम इस ब्रैकेट का ओपन करेंगे तो यहाँ का ए का मल्टी इस ब्रैकेट से हो जाएगा, तब आ जाएगा यहाँ पर three a square minus two a minus one. अब हम इसको फैक्टराइज करेंगे तो देखेंगे आगे लिखा है थ्री और पीछे लिखा है वन। थ्री और वन को मल्टी करेंगे तो आ जाता है थ्री। अब हमें ऐसी नंबर सोचनी है जिनको माइनस करने पर टू आ जाए। सेम रहेगा, जब हम टू थ्री को माइनस करेंगे वन से तो आ जाता है टू। टू की जगह हमारे फैक्टर आ गए हैं थ्री माइनस वन। आइए राइट करते हैं, three a square minus three minus one a minus one. A का मल्टी ब्रैकेट से हो जाएगा three a square minus three a minus a का मल्टी वन से होगा तो ए लिख देंगे माइनस वन। ब्रैकेट ओपन करेंगे तो three a square minus three a minus minus मिलके बन जाएगा प्लस का ए और माइनस वन। अब हम देखेंगे आगे की दो नंबर्स में कौन सा कॉमन है, तो यहाँ पर कॉमन आ जाएगा three a. Three a common लेने पर आगे बचेगा ए माइनस थ्री ए से थ्री कट जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा वन। यहाँ पर कुछ भी कॉमन नहीं है तो हम ओनली वन कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा a minus one. A minus one दोनों जगह है तो कॉमन करेंगे, ए माइनस वन कॉमन लेने पर यहाँ पर आ जाएगा थ्री ए प्लस वन। ये क्वेश्चन नंबर सेवेंथ का आंसर हो जाएगा। Next question, question number eight, ये रहा आपके सामने। A square B square plus eight A B minus nine. यहाँ पर भी आगे कोई नंबर्स नहीं है तो वहाँ पे हम वन मान लेंगे, तो मल्टी करेंगे नाइन से तो नाइन वन ज़ा नाइन। अब हमें ऐसा फैक्टर निकालना है जिसको माइनस करने पर आंसर एट आता है। सेम रहेगा नाइन माइनस वन एट ही रह जाएगा और नाइन को वन से मल्टी करेंगे तो नाइन ही आता है। इस प्रकार हमारे फैक्टर आ गए हैं नाइन माइनस वन। आइए सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को। राइट करेंगे A square B square plus eight की जगह लिख देंगे हम nine minus one A B minus nine. A B का मल्टी नाइन और वन से हो जाएगा तो वो हो जाएगा A square B square plus nine A B minus A B minus nine. Bracket open करेंगे, A square B square plus का nine A B minus four A B minus nine. अब हम देखेंगे यहाँ पर कॉमन क्या है, आगे की दोनों संख्याओं में कॉमन आ जाएगा A B. A B common ले लेंगे तो यहाँ पर बचेगा ए बी प्लस नाइन। अगर हम यहाँ पर माइनस वन कॉमन ले लेंगे, अगर हम यहाँ पर माइनस वन कॉमन ले लेंगे तब यहाँ पर आ जाएगा ए बी और माइनस माइनस प्लस का नाइन। अब दोनों जगह ए बी प्लस नाइन है तो अगर हम ए बी प्लस नाइन को कॉमन ले लें तब जो बचेगी संख्या वो आ जाएगी ए बी माइनस वन। यही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एट का। Next question, question number nine, three A three minus A bracket four A four plus seven A. इसको सॉल्व करने के लिए पहले हम इस ए का मल्टी पूरे ब्रैकेट से करेंगे, तब हो जाएगा three minus four A minus seven A square. अब हमें फैक्टर फाइंड करना है, आगे नंबर दिया है थ्री और पीछे दिया है सेवन, थ्री सेवन जा हो जाएगा ट्वेंटी वन। अब हमें ऐसे नंबर फाइंड करना है जिसको माइनस करने पर फोर आता है। फैक्टर सेम रहेंगे, अगर हम थ्री में से फोर में से सेवन में से थ्री को माइनस करते हैं तो आ जाता है फोर। इस प्रकार हमारा फैक्टर आ जाएगा सेवन माइनस थ्री। आइए राइट करेंगे थ्री, फोर की जगह आ जाएगा seven minus three a minus seven a square. Three minus a का मल्टी हो जाएगा तो seven a minus three a minus seven a square. अब हम ब्रैकेट ओपन करेंगे, थ्री माइनस का seven a minus minus plus का बन जाएगा थ्री ए और माइनस का सेवन ए स्क्वायर। आगे की दोनों संख्याओं में कुछ कॉमन नहीं है तो हम वन राइट कर लेते हैं। यहाँ पर बचेगा थ्री माइनस सेवन ए। लास्ट की दोनों संख्याओं में कॉमन देखेंगे तो यहाँ पर कॉमन आ जाएगा ए, तब यहाँ पर बचेगा थ्री माइनस सेवन ए। अब दोनों जगह three minus seven a common है तो यहाँ पर बचेगा वन प्लस ए। ये इसका आंसर हो जाएगा। Next question, question number ten, ये रहा आपके सामने। Two a square minus six a minus three b minus four. आइए सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को। सबसे पहले टू ए प्लस बी का होल स्क्वायर माइनस, यहाँ पर अगर हम कॉमन ले लेंगे थ्री दोनों संख्याओं में तो बचेगा यहाँ पर टू ए प्लस बी और यहाँ बचेगा माइनस का फोर। अब हम मान लेंगे let two a plus b equal x, जहाँ जहाँ टू ए प्लस बी है वहाँ पर हम एक्स लिख देंगे। तब यहाँ पर आ जाएगा टू ए प्लस बी का होल स्क्वायर मीन्स एक्स का square minus three x minus. अब हम इनको फैक्टराइज करेंगे, आगे नंबर वन मान लेंगे और पीछे आ जाएगा फोर, फोर बन जा फोर। अब हमें ऐसे फैक्टर निकालना है जिनको माइनस करने पर थ्री आ जाए, फोर बन जा फोर और फोर में से जब माइनस वन करेंगे तो आ जाएगा थ्री। इस प्रकार हमारे factor minus four, four minus one आ जाएगा। आइए इसकी वैल्यू राइट करेंगे। एक्स स्क्वायर माइनस थ्री की जगह लिखेंगे four minus one x minus four. X square minus x का मल्टी हो जाएगा तो four x minus x minus का फोर। ब्रैकेट ओपन करेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स माइनस और माइनस मिलके बन जाएगा एक्स प्लस का हो जाएगा माइनस का फोर। अब हम आगे की दोनों संख्याओं में कॉमन देखेंगे। यहाँ पर कॉमन आता है एक्स, एक्स कॉमन लेने पर यहाँ पर बचेगा एक्स माइनस फोर।
यहाँ पर पीछे की दोनों संख्या में कुछ कॉमन नहीं है तो ले लेंगे प्लस का वन, तो यहाँ पर आ जाएगा एक्स माइनस, दोनों जगह एक्स माइनस फोर कॉमन आने पर तो बची बचेगी संख्या वो हो जाएगी एक्स प्लस वन। अब हमें क्या करना है, इन दोनों की जगह पर जो एक्स की वैल्यू थी वो हमें राइट करनी है। आपके पास आंसर आया था x minus four x minus one. X की जगह हमने क्या क्या माना था, two a plus b minus four, और दूसरी जगह आ जाएगा two a plus b minus one, यही आंसर हो जाएगा। प्लस का वन था। Next question, question number eleven, ये आपके सामने one minus two a minus two b minus three bracket a plus b का होल स्क्वायर। इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले वन, यहाँ a two a minus two b में हम माइनस टू को कॉमन ले लेंगे, तब यहाँ पर बचेगा a plus b minus three a plus b square. अब यहाँ पर हम ले लेंगे let's a plus b equal x, यहाँ पर ए प्लस बी है वहाँ पर एक्स ले लेंगे तो बचेगा वन माइनस का टू एक्स और माइनस थ्री एक्स स्क्वायर। अब हम इसको फैक्टराइज करेंगे, आगे लिखा है वन, पीछे लिखा है थ्री, वन थ्री का मल्टी करेंगे थ्री आ जाएगा। फैक्टराइज करने पर हमें ऐसे नंबर आना चाहिए जिनको माइनस करने पर टू आ जाए। सेम रहेगा, जब हम थ्री में से माइनस को वन को करेंगे तो आ जाएगा टू। इस टाइप से हमारे फैक्टर आ जाएंगे थ्री माइनस वन। आइए राइट करेंगे वन माइनस टू की जगह आ जाएगा three minus one x minus three x square. X का मल्टी करेंगे इस ब्रैकेट से तो हो जाएगा one minus three x minus x minus three x square. Bracket open करेंगे तो minus one minus three x minus minus plus का एक्स और माइनस थ्री एक्स स्क्वायर।
अब हम कॉमन देखेंगे, आगे की संख्या में कोई कॉमन नहीं है तो वन ले लेंगे तो बचेगा one minus three x. Last की दोनों संख्याओं में एक्स कॉमन आ जाएगा तो यहाँ पर भी बचेगा one minus three x. One minus three x दोनों जगह है तब हम वन माइनस थ्री एक्स को कॉमन ले लेंगे, तब यहाँ पर बचेगा वन प्लस एक्स। अब जो हमारा आंसर आया है one minus three x one plus x, इसमें हम एक्स की वैल्यू राइट कर देंगे। तब यहाँ पर हो जाएगा वन माइनस थ्री एक्स की वैल्यू थी थ्री की जगह थ्री और एक्स की वैल्यू आ जाएगी ए प्लस बी। इसी प्रकार यहाँ पर वन प्लस एक्स की वैल्यू आ जाएगी a plus one minus three का मल्टी ब्रैकेट से हो जाएगा तो माइनस का थ्री ए माइनस का थ्री बी और यहाँ पर सेम रहेगा one plus a plus b. यही क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर हो जाएगा। Next question, question number twelve ये रहा आपके सामने, three a square minus one minus two a. यहाँ पर आगे नंबर दिया है थ्री और पीछे दिया है टू। हम थ्री और टू को मल्टी करेंगे तो आता है सिक्स। अब हमें ऐसे फैक्टर फाइंड करना है जिनको माइनस करने पर आंसर वन आ जाए। सेम कंडीशन यही बनेगी, जब हम थ्री और माइनस टू करेंगे तब आता है वन और थ्री और टू को मल्टी करने पर आंसर आ जाता है सिक्स। तब हमारे फैक्टर आ जाएंगे थ्री माइनस टू। आइए सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को। थ्री ए स्क्वायर माइनस का टू ए माइनस वन। अब हम इसको सॉल्व करेंगे तब हो जाएगा three a square minus three minus one a minus one. A का मल्टी ब्रैकेट से करेंगे तब हो जाएगा three a square minus three a minus a minus one. Bracket open करेंगे, थ्री ए स्क्वायर माइनस का थ्री ए प्लस का हो जाएगा ए माइनस वन। आगे की दोनों नंबर्स में थ्री ए कॉमन ले लेंगे, अब यहाँ पर बचेगा ए माइनस वन। पीछे की दोनों संख्याओं में कुछ कॉमन नहीं है तो यहाँ पर ओनली हम प्लस वन ले लेंगे, तब बचेगा ए माइनस वन। दोनों जगह ए माइनस वन है तो ए माइनस वन को अगर कॉमन ले लें तब यहाँ पर बचेगा थ्री ए प्लस वन।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ये आंसर हो जाएगा। Next question, question number thirteen, x square plus three x plus two plus a x plus two a. इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम इसको दो कैटेगरीज में डिवाइड करेंगे। पहली कैटेगरीज में three x square plus three x plus two को बना लेंगे और दूसरी कैटेगरी में ले लेंगे a x plus two a. इसको फैक्टराइज करेंगे तब यहाँ पर आ जाएगा x square plus two plus one x plus two. यहाँ पर अगर हम ए को कॉमन ले लें तब यहाँ पर बचेगा एक्स प्लस टू। आगे सॉल्व करेंगे x square plus two x plus x plus two. यहाँ पर ये वैल्यू सेम रहेगी ए एक्स प्लस टू। आगे की दोनों संख्याओं में कॉमन देखेंगे तो कॉमन आ जाएगा एक्स, तब यहाँ पर बचेगा एक्स प्लस टू। यहाँ पर कॉमन कुछ नहीं है तो वन ले लेंगे, तब बचेगा यहाँ पर एक्स प्लस टू। पीछे वाली वैल्यू सेम आ जाएगी ए एक्स प्लस टू। आगे इन दोनों में सेम है एक्स प्लस टू, तो एक्स प्लस टू को कॉमन कर लेंगे, तब बचेगा यहाँ पर एक्स प्लस वन और यहाँ पर है ए एक्स प्लस टू। अब इन दोनों जगह पर एक्स प्लस टू है, अगर हम एक्स प्लस टू को कॉमन कर लें, एक्स प्लस टू को कॉमन कर लेंगे, तब यहाँ पर बचेगा एक्स प्लस वन और बचेगा यहाँ पर प्लस का। इस प्रकार क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर आ जाएगा। Next question, question number fourteen, ये रहा आपके सामने। Three x minus two y square plus three x minus two y minus ten. यहाँ पर हम सबसे पहले ले लेंगे at let's three x minus two y equal a, तब यहाँ पर आ जाएगा a square plus three a minus ten. हम फैक्टराइज करेंगे, आगे नंबर वन है टेन, वन टेन या टेन, और हमें ऐसे नंबर फाइंड करना है जिनको मल्टी करने पर माइनस थ्री आ जाए। तो इसके फैक्टर होते हैं फाइव इंटू टू। जब हम फाइव और टू को मल्टी करेंगे टेन आता है और फाइव में से थ्री को टू को माइनस करेंगे तो आता है थ्री। इस प्रकार हमारे फैक्टर बन जाएंगे फाइव माइनस टू। आइए राइट करेंगे a square plus five minus two a minus ten. A का मल्टी करेंगे ब्रैकेट से a square plus five a minus two a minus ten. Bracket open करेंगे a square plus five a minus two a minus ten. अब हम आगे की दो शून्य संख्याओं में कॉमन देखेंगे। यहाँ पर आ रहा है ए, तब आ जाएगा ए प्लस फाइव। यहाँ पर माइनस टू कॉमन ले लेंगे तब आ जाएगा ए प्लस फाइव। इन दोनों जगह ए प्लस फाइव सेम है, ए प्लस फाइव को कॉमन करेंगे तो यहाँ पर ए प्लस फाइव और आ जाएगा ए माइनस टू। अब हम ए प्लस फाइव और ए माइनस टू में ए की वैल्यू को राइट करेंगे। ए की वैल्यू थी three x minus two y plus five. यहाँ पर भी ए की वैल्यू राइट करेंगे three x minus two y minus, यही क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का solution हो जाएगा। Next question, question number fifteen, ये आपके सामने five minus three a square minus two a, six minus three a square plus two a. आइए इसको सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम ले लेंगे लेट्स के पहले five minus three a square minus two a, यहाँ पर six minus three a square minus का टू ए, इसको सेम करने के लिए हम यहाँ पर माइनस कॉमन ले लेंगे। अब हम यहाँ पर लेंगे let three a square minus two a equal x, इसमें हम वैल्यू राइट करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा फाइव माइनस एक्स और यहाँ पर ब्रैकेट आ जाए में आ जाएगा सिक्स माइनस एक्स। एक्स का मल्टी इस ब्रैकेट से हो जाएगा, तब होगा five minus six x plus x, x मिलके एक्स स्क्वायर। अब हम इसको सॉल्व करेंगे। आगे फाइव है पीछे वन है तो फाइव वन जा फाइव। हमें ऐसे फैक्टर लेना है जिनको ऐड करने पर वन आता है, तब यहाँ पर हो जाएगा फाइव प्लस वन इक्वल सिक्स होगा, उनको मल्टी करेंगे तब भी आ जाएगा सिक्स। तब लेंगे फाइव माइनस सिक्स की जगह आ जाएगा five plus one x plus x square. Five minus x का मल्टी करेंगे five x plus x plus x square. अब हम यहाँ पर कॉमन देखेंगे, यहाँ पर कॉमन आ जाएगा फाइव, तब यहाँ पर बचेगा वन माइनस एक्स। यहाँ पर अगर हम और माइनस हो जाएगा, अगर हम यहाँ पर माइनस का एक्स कॉमन ले लें तब यहाँ पर बचेगा वन माइनस एक्स, तब वन माइनस एक्स और फाइव माइनस एक्स। अब हम इस क्वेश्चन में फाइव की वैल्यू को और एक्स की वैल्यू को राइट करेंगे। आइए देखते हैं। उससे पहले अगर हम यहाँ पर इसका प्लेस चेंज करेंगे तब हो जाएगा x माइनस फाइव और x माइनस वन। हमने इनके मार्क आपस में एक्सचेंज कर दिए। अब x की वैल्यू राइट करेंगे। x की वैल्यू थी three a square minus two a minus का फाइव बचेगा। इस ब्रैकेट में यहाँ बचेगा three a square minus two a minus five. इसको सॉल्व करने के लिए आइए देखते हैं। आइए देखते हैं दोनों संख्याओं को। अब इनको हम फैक्टराइज करेंगे क्योंकि दोनों फैक्टराइज हो रही हैं। फैक्टराइज करने के लिए पहला three a square minus two a minus five को फैक्टराइज करेंगे, फिर हम बाद में फैक्टर करेंगे three a square minus two a minus five. आइए पहले हम लेफ्ट साइड की वैल्यू को फैक्टराइज करते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा three a square minus three five या फिफ्टीन और माइनस करने पर टू आना चाहिए, तो हो जाएगा five minus three a minus five. Bracket open करेंगे, थ्री ए स्क्वायर माइनस का five a minus three a minus five. Bracket open करेंगे तो थ्री ए स्क्वायर माइनस का five a minus minus plus का थ्री ए।
और माइनस का फाइव। अगर हम इनमें कॉमन ले लेंगे तो आ जाएगा यहाँ पर ए कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ पर बचेगा थ्री ए माइनस फाइव। यहाँ पर कुछ कॉमन नहीं है तो वन ले लेंगे तो यहाँ पर आएगा थ्री ए माइनस फाइव। तब यहाँ पर सॉल्व करने पर आ जाएगा थ्री ए माइनस फाइव दोनों में कॉमन है और यहाँ पर बचेगा ए प्लस वन। आइए हम राइट साइड वाली वैल्यू को सॉल्व करेंगे। यहाँ पर है three a square minus two a minus one. इसको सॉल्व करने के लिए फैक्टराइज करेंगे तब आ जाएगा three a square minus three one जा थ्री और थ्री में से माइनस करने पर वन तो आ जाएगा three minus one a minus one. इसको सॉल्व करेंगे तब हो जाएगा three a square minus a का मल्टी हो जाएगा three a minus a minus one. Bracket open करेंगे तब हो जाएगा थ्री ए स्क्वायर माइनस का थ्री ए प्लस का ए और माइनस का वन। यहाँ पर थ्री ए कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर बचेगा ए माइनस वन, यहाँ पर वन कॉमन आ जाएगा तो यहाँ पर बचेगा ए माइनस वन। तब दोनों जगह बच रहा है ए माइनस वन और यहाँ पर आ जाएगा थ्री ए प्लस वन। इस प्रकार हमारे आंसर आ जाएंगे three a minus five, a plus one, a minus one और थ्री ए प्लस वन। ये सभी क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन ये रहा आपके सामने, one upon thirty five plus twelve upon thirty five a plus a square. इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर नीचे थर्टी फाइव थर्टी फाइव, यहाँ पर कुछ नहीं है तो यहाँ पर हम नीचे वन लिखकर अब एलसीएम ले लेंगे थर्टी फाइव। हमने क्या लिया यहाँ पर एलसीएम ले लिया, एलसीएम आ गया थर्टी फाइव। तो थर्टी फाइव से थर्टी फाइव वन टाइम कटेगा, यहाँ पर वन आ जाएगा, प्लस थर्टी फाइव से थर्टी फाइव वन टाइम कटेगा तो यहाँ पर बचेगा ट्वेल्व ए और यहाँ पर वन से थर्टी फाइव तो आ जाएगा थर्टी फाइव ए स्क्वायर। इसको हम इस टाइप से भी राइट कर सकते हैं, one upon thirty five bracket one plus twelve a plus thirty five a square. ये वन प्लस थर्टी फाइव सभी में कॉमन आ जाएगा। अब हमें जो नंबर दी हैं उनमें हमें देखना है कि आगे नंबर दिया है वन और पीछे दिया है थर्टी फाइव। वन को थर्टी फाइव से मल्टी करेंगे थर्टी फाइव आ जाए। अब इनके हम फैक्टर निकालना है जो ऐड करने पर ट्वेल्व आनी चाहिए। तो यहाँ पर हो जाता है seven into five, seven into five होगा थर्टी फाइव और सेवन और फाइव को ऐड करने पर आंसर आता है ट्वेल्व। तो हम यहाँ पर राइट करेंगे वन प्लस ट्वेल्व की जगह लिख देंगे seven plus five a plus thirty five a square, one upon thirty five.
Now one upon thirty five यहाँ पर हो जाएगा वन प्लस ए का मल्टी होगा ब्रैकेट से, तब seven a plus five a plus thirty five a square. Bracket open करेंगे तो वन अपॉन थर्टी फाइव यहाँ पर आ जाएगा one plus seven a plus five a plus thirty five a square. अब हम यहाँ पर कॉमन देखेंगे, one upon thirty five common चलेगा यहाँ पे। दोनों में कोई भी संख्या कॉमन नहीं आ रही तो हम यहाँ पे वन कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पर बचेगा one plus seven a. Next दो संख्याओं में कॉमन आ जाएगा फाइव ए, तब यहाँ पर क्या बचेगा वन प्लस सेवन ए। अब इसको हम आगे सॉल्व करेंगे, तब यहाँ पर आ जाएगा one upon thirty five, one plus seven a दोनों जगह सेम है तो यहाँ पर हम कॉमन ले लेंगे। इसको कॉमन ले लेंगे तब हमारे पास बचेगा वन प्लस सेवन ए और यहाँ पर बचेगा वन प्लस फाइव ए। यही हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। Next question, question number seventeen, factorize x square minus three x, x square minus three x minus one and minus twenty. इसको सॉल्व करने के लिए let's x square minus three x equal one या ए, हमने x square minus three x की जगह क्या लिख लिया है ए। अब जहाँ जहाँ वहाँ पर x square minus three x है वहाँ पर हम लिख लेंगे ए। तो पहली जगह आ जाएगा ए, फिर आ जाएगा ए माइनस वन माइनस ट्वेंटी। यहाँ पर हमने ए लिख लिया और इसकी जगह पर भी हमने ए लिख लिया। यहाँ पर माइनस वन का माइनस वन आ जाएगा। तब हम ब्रैकेट से मल्टी करेंगे तो a square minus a minus twenty आ जाएगा। अब हमें फैक्टराइज करना है, ट्वेंटी आ जाएगा और माइनस करने पर वन आता है, तब इसका आंसर आ जाएगा a square plus minus five minus four. Five और फोर को मल्टी करेंगे तो ट्वेंटी होता है और फाइव में से फोर माइनस करेंगे तो वन आ जाएगा, ए माइनस ट्वेंटी। ए का ब्रैकेट से मल्टी होगा a square minus five a minus four a minus twenty.
ब्रैकेट को ओपन करेंगे तब हो जाएगा a square a square minus bracket open करेंगे तो माइनस का फाइव ए माइनस माइनस मिलके बन जाएगा प्लस का फोर ए और माइनस का ट्वेंटी। यहाँ पर अगर हम ए कॉमन ले लेंगे आएगा तो ए माइनस फाइव, यहाँ पर कॉमन आ जाएगा प्लस का फोर, तब यहाँ बचेगा ए माइनस फाइव। दोनों जगह ए माइनस फाइव कॉमन ले लेंगे तो ए माइनस फाइव और यहाँ पर बचेगा ए प्लस फोर। अब हम ए की वैल्यू इन दोनों वैल्यू में राइट करेंगे। जैसे आपके पास आया है ए माइनस फाइव और ए प्लस फोर, पहले ब्रैकेट में ए की वैल्यू राइट करेंगे तो ए की वैल्यू क्या थी, x square minus three x और बचेगा फाइव। दूसरे ब्रैकेट में राइट करेंगे तो x square minus three x plus four. इस प्रकार क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर आ जाएगा। Next question eighteen, for each trinomials quadratic expression given below find whether it is factorizable or not factorized, or if factorize possible it factorize it. Okay, first question x square minus three x minus fifty four. सबसे पहले हमें इसको चेक करना है कि ये फैक्टराइज होता है नहीं है। इसके लिए होता है कंपेयर करेंगे हम इसको ए एक्स स्क्वायर से plus B x plus c से। जब इसको कंपेयर करेंगे तब ए की जगह आ जाएगा वन, बी की जगह हो जाएगा माइनस थ्री और सी की जगह पर हो जाएगा माइनस का फिफ्टी फोर। अब हम इसको वैल्यू सॉल्व करेंगे तो होता है d is equal b square minus four a c, b square minus four a c. B की वैल्यू राइट करेंगे, बी की वैल्यू थी माइनस का थ्री का square minus four into a की वैल्यू आई थी वन और बी सी की वैल्यू आई थी माइनस का फिफ्टी फोर। बी स्क्वायर को सॉल्व करेंगे थ्री थ्री या नाइन प्लस का नाइन हो जाएगा, यहाँ पर माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और फिफ्टी फोर को फोर से मल्टी करेंगे तो टू हंड्रेड सिक्सटीन आ जाएगा। अब जब हम दोनों को ऐड करेंगे तो आंसर आ जाएगा टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले देखना पड़ेगा कि जो वैल्यू आई है ये इस किसी संख्या का स्क्वायर होना चाहिए और दूसरी चीज़ यह आंसर प्लस में आना चाहिए। आंसर अगर प्लस में आए या स्क्वायर आए तब हम कह सकते हैं यह पॉसिबल है, अदरवाइज ये पॉसिबल नहीं है। इसका आंसर आया है टू ट्वेंटी फाइव, मीन्स ये पॉसिबल है। अगर अब ये पॉसिबल है तो हम इसको फैक्टराइज करेंगे। आइए करते हैं इसको factorise. X square minus three x minus fifty four, x square minus fifty four के फैक्टर निकालेंगे, नाइन सिक्स या फिफ्टी फोर और नाइन में से सिक्स माइनस होगा तो थ्री आ जाएगा। तो हम राइट करेंगे nine minus six x minus fifty four, यहाँ पर हो जाएगा एक्स स्क्वायर, एक्स का मल्टी हो जाएगा nine x minus six x minus fifty four, bracket open करेंगे तो माइनस से मल्टी हो जाएगा, माइनस का nine x minus minus plus का सिक्स एक्स और माइनस का फिफ्टी फोर। अब यहाँ पर कॉमन आ जाएगा एक्स, तब यहाँ पे ले लेंगे एक्स माइनस नाइन और यहाँ पर कॉमन आ जाएगा सिक्स, तो यहाँ पर आ जाएगा एक्स माइनस नाइन। दोनों जगह x nine minus nine common है तो ले लेंगे एक्स माइनस नाइन और यहाँ पर बचेगा एक्स प्लस सिक्स। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। इसी क्वेश्चन का सेकंड पार्ट देखते हैं, two x square minus seven x minus fifteen, इसको भी हम कंपेयर करेंगे a x square plus b x plus c से। अब इस टाइप हम देखेंगे कि ए की वैल्यू आ गई है टू, बी की जगह पर आ जाएगा माइनस सेवन और सी की जगह पर आ जाएगा माइनस का फिफ्टीन। अब जब हम इसको कंपेयर करेंगे तब डी इज इक्वल होता है b square minus four c a c. B की वैल्यू है माइनस सेवन, माइनस सेवन का square minus four into a की वैल्यू है टू और सी की वैल्यू है माइनस का फिफ्टीन। सॉल्व करेंगे, सेवन का स्क्वायर हो जाएगा सेवन सेवन जब फोर्टी नाइन प्लस में आ जाएगा, ये माइनस और ये माइनस मिलके बन जाएगा प्लस फोर टू ज़ा एट, एट को मल्टी करेंगे फिफ्टीन से तो आ जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी। जब हम इनको दोनों को ऐड करेंगे तो आ जाएगा वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन एक स्क्वायर नंबर है और आंसर प्लस में भी है, दैट हम कह सकते हैं यह पॉसिबल है। अब अगर यह पॉसिबल है तो हमें इसको फैक्टराइज करना है, तो आइए हम इसको फैक्टराइज करेंगे। Two x square minus seven x minus fifteen, fifteen two जा हो जाएगा thirty, x square minus seven के थर्टी के फैक्टर निकालेंगे जो माइनस करने पर सेवन आना चाहिए, तो थ्री टेन थ्री जा होता है थर्टी और टेन में से जब हम थ्री को माइनस करेंगे तो आता है seven, x minus fifteen. X का मल्टी करेंगे ब्रैकेट से तो two x square minus ten x minus three x minus fifteen.
आगे सॉल्व करेंगे two x square bracket open करेंगे तो मल्टी हो जाएगा माइनस का ten x minus minus plus का थ्री एक्स और माइनस का फिफ्टीन। अगर हम यहाँ पर टू एक्स कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर बचेगा एक्स माइनस फाइव, यहाँ पर ओनली थ्री कॉमन आ जाएगा, तब यहाँ बचेगा एक्स माइनस फाइव। दोनों जगह एक्स माइनस फाइव है, तब आ जाएगा एक्स माइनस फाइव और टू एक्स प्लस थ्री। यही इस क्वेश्चन सेकंड का आंसर हो जाएगा। इसी टाइप से नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री, इसको भी सॉल्व करेंगे, इसको भी हम कंपेयर करेंगे ए एक्स स्क्वायर से plus B x plus C से। तो यहाँ पर जैसा हमें दिख रहा है ए की जगह पर आ जाएगी वैल्यू टू, बी की जगह पर भी आ जाएगी वैल्यू टू और सी की जगह पर वैल्यू आ जाएगी माइनस का सेवेंटी फाइव। आइए इसको देखेंगे, d is equal B square minus four A C, B की वैल्यू है टू का square minus four into A की वैल्यू टू इंटू सी की वैल्यू माइनस का सेवेंटी फाइव। यहाँ पर टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फोर टू ज़ा एट और एट को जब मल्टी करेंगे सेवेंटी फाइव से आ जाएगा सिक्स हंड्रेड। अब हम दोनों को ऐड करेंगे तो आ जाएगा सिक्स हंड्रेड फोर। सिक्स हंड्रेड फोर किसी भी नंबर का स्क्वायर नहीं होता है, तो if it is not perfect square तब हम कह सकते हैं नॉट पॉसिबल, इसके फैक्टर निकालना पॉसिबल नहीं है। Next question, question number four, three x square plus four x minus ten, इसको भी हम कंपेयर करेंगे a x square plus B x plus C से। तब हमें ए की वैल्यू यहाँ पर थ्री आ जाएगी, बी की वैल्यू फोर आ जाएगी और सी की वैल्यू आ जाएगी माइनस का टेन। अब हम देखेंगे d is equal B square minus four A C, B की वैल्यू फोर का square minus four into A की वैल्यू थ्री है और सी की वैल्यू माइनस टेन है। तब यहाँ पर आ जाएगा फोर फोर या सिक्सटीन, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फोर थ्री या ट्वेल्व, ट्वेल्व का मल्टी टेन से होगा तो होगा वन हंड्रेड ट्वेंटी। जब हम वन हंड्रेड ट्वेंटी में सिक्सटीन को ऐड करेंगे तब हो जाएगा one hundred thirty six. One hundred thirty six भी not a perfect square, not perfect square, तो हम कह सकते हैं इसका solution पॉसिबल नहीं है।
Next question, question number five, ये रहा आपके सामने। X bracket two x minus one बाहर माइनस वन हो जाएगा। सबसे पहले सॉल्व करने के लिए हम x का मल्टी कर देंगे, तब हो जाएगा two x square minus x minus one. अब हम इसको कंपेयर करेंगे a x plus b x plus c से, तब हमें यहाँ पर ए की वैल्यू निकलेगी, ए इक्वल आ जाएगा टू, बी इक्वल आ जाएगा माइनस वन और सी इक्वल भी आ जाएगा माइनस का वन। आगे सॉल्व करेंगे d is equal b square minus four a c. B की वैल्यू हम राइट करेंगे माइनस वन का square minus four into a की वैल्यू टू है और सी की वैल्यू माइनस वन है। यहाँ पर वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, फोर टू ज़ा एट, एट और वन को ऐड करेंगे तो नाइन आ जाएगा। नाइन हम जानते हैं कि थ्री का स्क्वायर है तो यह पॉसिबल है। अगर पॉसिबल है तो आइए देखते हैं इसके फैक्टर क्या होंगे। Two x square minus x minus one तो फैक्टराइज करेंगे two x square minus two minus one x minus one. Two को मल्टी करेंगे वन से तो आंसर वन आता है, टू आता है और माइनस करेंगे तो वन आ जाएगा। तब two x square minus x का मल्टी हो जाएगा टू एक्स माइनस एक्स और माइनस वन से। ब्रैकेट ओपन करेंगे तो टू एक्स स्क्वायर इसका माइनस से मल्टी हो जाएगा two x minus minus plus का एक्स हो जाएगा और माइनस का वन। यहाँ पर हम टू एक्स को कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर बचेगा एक्स माइनस वन। यहाँ पर एक्स माइनस वन सेम है तो यहाँ पर हम ले लेंगे प्लस वन कॉमन, तब आ जाएगा एक्स माइनस वन। दोनों जगह एक्स माइनस वन सेम है तो इसको कॉमन ले लेंगे, अब यहाँ पर बचेगा टू एक्स प्लस वन। यही आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। Next question, question number nineteen आपको दिया है factorise four root three x square plus five x minus two root three. आइए देखते हैं इसका solution. Four root three x square प्लस अब हमें यहाँ पर देखना है फोर रूट थ्री का मल्टी करेंगे टू रूट थ्री से। फोर का जब मल्टी टू से होगा तो फोर टू ज़ा एट और थ्री रूट थ्री का रूट थ्री से हो जाएगा थ्री, एट थ्री से आ जाएगा ट्वेंटी फोर। अब हमें ऐसे फैक्टर निकालना है जिनको मल्टी करने पर ट्वेंटी फोर आ जाए और माइनस करने पर आ जाता है फाइव। अब इस टाइप से होता है eight into three, eight three या ट्वेंटी फोर ही होता है और एट में से अगर हम थ्री को माइनस कर दें तो फाइव आता है। अब हम यहाँ राइट करेंगे eight minus three x minus two root three. अब हम यहाँ पर देख लेंगे four root three x square plus eight x minus three x minus two root three. अब यहाँ पर कॉमन देखेंगे, हम यहाँ पर कॉमन ले लेंगे four x. Four x common लेने पर यहाँ पर बचेगा root three x plus two. Next number में यहाँ पर रूट थ्री लिखा है, थ्री लिखा है तो थ्री को हम लिख सकते हैं root three into root three. अगर हमने यहाँ पर माइनस रूट थ्री ले लिया तो यहाँ पर बचेगा root three x minus root three से रूट थ्री कट जाएगा, टू आ जाएगा, माइनस माइनस मिलकर ये प्लस हो जाएगा। अब यहाँ पर root three x plus two दोनों जगह सेम है तो इसको कॉमन ले लेंगे, तब यहाँ पर बचेगा four x minus root three. ये इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। Next question, question number second, nineteen का सेकंड, आइए देखते हैं आपके सामने। Seven root two x square minus ten x minus four root two. इसको फैक्टराइज करने के लिए seven root two x square minus bracket में हमें क्या लेना पड़ेगा, आइए देखते हैं। सेवन रूट टू को जब हम मल्टी करेंगे फोर रूट टू से, सेवन का मल्टी टू से हो जाएगा सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और रूट टू का टू से हो जाएगा टू, बोला जाएगा फिफ्टी सिक्स। अब हमें ऐसे फैक्टर निकालना है जिनको माइनस करने पर आ जाए टेन। इसके निकालने के लिए क्या हो जाएगा फोर्टीन इंटू फोर। जब हम फोर्टीन और फोर को मल्टी करेंगे फिफ्टी सिक्स होता है और फोर्टीन में से हम फोर को माइनस करेंगे तब आता है टेन। अब यहाँ पर ब्रैकेट में राइट करेंगे fourteen minus four x minus four root two.
ब्रैकेट ओपन करेंगे, seven root two x square minus fourteen x minus four x minus four root two, seven x seven root two x square bracket open करने पर मल्टी हो जाएगा, माइनस का fourteen x minus minus plus का four x minus four root two. अब हम यहाँ पर कॉमन देख लेंगे, यहाँ पर कॉमन आ जाएगा सेवन रूट टू एक्स, अब यहाँ पर बचेगा एक्स माइनस टू। अब टू को हम राइट कर सकते हैं root two into root two. अब एक रूट से एक वाला रूट टू कट जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा रूट। नेक्स्ट संख्या में हम कॉमन ले लेंगे फोर, फोर कॉमन लेने पर एक्स माइनस फोर से फोर कट जाएगा, यहाँ पर बचेगा रूट टू। दोनों जगह x minus root two same है तो ये कॉमन ले लेंगे, तब यहाँ पर बचेगा seven root two x plus four. यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। Next question, question number twenty, give possible expression for the length and breadth of the rectangle whose area is twelve x square minus thirty five x plus twenty five. आइए इसको फैक्टराइज करेंगे। ट्वेल्व एक्स स्क्वायर माइनस, अब हमें थर्टी फाइव की जगह देखना है क्या आएगा, तो आगे दिया है आपको ट्वेल्व और पीछे दिया है ट्वेंटी फाइव। जब हम ट्वेल्व और ट्वेंटी फाइव को मल्टी करते हैं तो आता है थ्री हंड्रेड। इसके फैक्टर निकालने के लिए माइनस प्लस करने पर आंसर आना चाहिए थर्टी फाइव। अब हम देखते हैं फैक्टर निकलते हैं हमारे ट्वेंटी इंटू फिफ्टीन। ट्वेंटी और फिफ्टीन को जब मल्टी करेंगे तो थ्री हंड्रेड आता है, और ट्वेंटी में से जब हम ट्वेंटी और फिफ्टीन को ऐड करेंगे तो आ जाता है थर्टी फाइव। अब हम यहाँ पर राइट कर सकते हैं ट्वेंटी प्लस फिफ्टीन। आगे सॉल्व करेंगे twelve x square minus x का मल्टी होगा twenty x plus fifteen x plus twenty five. Next twelve x square bracket open करेंगे तो माइनस से मल्टी होगा twenty x minus fifteen x plus twenty five. अब यहाँ पर कॉमन आ जाएगा फोर एक्स, फोर एक्स कॉमन लेने पर यहाँ पर बचेगा फोर थ्री जा ट्वेल्व, थ्री एक्स माइनस फोर फाइव जा ट्वेंटी, एक्स एक्स कट जाएगा, थ्री एक्स माइनस फाइव। यहाँ पर हम कॉमन ले लेंगे माइनस का फाइव, अब यहाँ पर भी आ जाएगा थ्री एक्स माइनस फाइव।
दोनों जगह three x minus five same common हो जाएगा। अब यहाँ पर ले लेंगे फोर एक्स माइनस फाइव। अब आप हम इनमें से किसी भी वैल्यू को लेंथ मान सकते हैं और किसी भी वैल्यू को ब्रेथ मान सकते हैं। यही आपका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार आपकी आज की exercise ख़त्म होती है। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ना करना ना भूलें। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर ना करना ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी exercise ले नेक्स्ट exercise लेके आएंगे। तब तक देखते रहिए और सब्सक्राइब कीजिए Tripathi_educational_institute। धन्यवाद।